Good morning class B A part third political science paper first पाश्चात्य प्रतिनिधि राजनीतिक विचारक यूनिट थर्ड चैप्टर है हमारा रूसो और आज के लेक्चर का टॉपिक है रूसो की सामान्य इच्छा का सिद्धांत। सामान्य इच्छा का सिद्धांत रूसो का सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक सिद्धांत है। रूसो द्वारा प्रतिपादित सामाजिक समझौता सिद्धांत के अनुसार आदिम मनुष्य पशुतुल्य, निष्पाप, निर्दोष तथा स्वाभाविक रूप से वह अच्छा था। उसका जीवन पशुओं जैसा वह एकाकी था। प्राकृतिक मनुष्य स्वतंत्र, नैतिक तथा अनैतिक भावनाओं से मुक्त, संपत्ति तथा परिवार से रहित आदिम स्वर्ण युग की आनंद की दशा में रहता था। परंतु धीरे धीरे मानव जाति की संख्या में वृद्धि होने लगी। जलवायु की भिन्नता से अलग अलग स्थानों पर रहने वाले लोगों के रहन सहन के स्तर में अंतर उत्पन्न हो गए और जब कृषि का विकास हुआ तो लोगों में एक मोह की भावना ने जन्म ले लिया और उन्होंने यह सोचना शुरू किया कि वह भूमि जिस पर वह रहता है, यदि उसे प्राप्त हो जाए तो उसे अन्य नए स्थान पर जाने की परेशानी नहीं होगी और वह आसानी से अपना जीवन व्यतीत कर सकता है। इस प्रकार तेरे मेरे की भावना का विकास हुआ, जिससे प्राकृतिक शांतिमय जीवन नष्ट हो गया, प्राकृतिक समानता समाप्त हो गई और आपसी द्वंद्व संघर्ष और इस तरह का अशांत वातावरण उत्पन्न होने लगा। इस अराजकतापूर्ण स्थिति से छुटकारा पाने के लिए सभी व्यक्ति एक स्थान पर एकत्रित हुए और उनके द्वारा अपने संपूर्ण अधिकारों का समर्पण किया गया। समझौते के परिणाम स्वरूप संपूर्ण समाज की एक सामान्य इच्छा उत्पन्न होती है और सभी व्यक्ति इस सामान्य इच्छा के अंतर्गत रहते हुए कार्यरत रहते हैं। इस प्रकार रूसो द्वारा सामाजिक समझौते द्वारा निर्मित राज्य को सामान्य इच्छा कहा गया है। रूसो के संपूर्ण दर्शन में सामान्य इच्छा का सिद्धांत उसका मौलिक योगदान है, मौलिक then है।
सेबाइन के अनुसार रूसो द्वारा कहा गया अति महत्वपूर्ण तथ्य सामान्य इच्छा की अवधारणा है। रूसो ने अपनी सामान्य इच्छा की अवधारणा द्वारा ही दो विरोधी तत्वों में संतुलन व सामंजस्य स्थापित किया है। रूसो अपनी इस धारणा पर स्वतंत्रता और सत्ता, हित और कर्तव्य, वैयक्तिकता और सर्वव्यापकता में सामंजस्य प्रस्तुत करता है। व्यक्ति समझौते द्वारा समुदाय के लिए अपनी शक्ति का जो परित्याग करता है, उससे उसकी वैयक्तिक इच्छा का स्थान एक सामान्य इच्छा ले लेती है। इस प्रकार सामान्य इच्छा को समझने के लिए रूसो द्वारा प्रतिपादित मानव इच्छा के विश्लेषण को जानना आवश्यक है। मनुष्य एक विवेकशील, विचारवान प्राणी है। किसी न किसी प्रकार के विचार या इच्छाएँ उसके हृदय में सदा उत्पन्न होती रहती है। मानव की ये इच्छाएँ सामान्यतः दो प्रकार की होती है। प्रथम यथार्थ इच्छा और दूसरी आदर्श इच्छा। रूसो के अनुसार यथार्थ इच्छा स्वार्थ प्रधान होती है। यथार्थ इच्छा मानव की इच्छा का वह भाग है जिसका लक्ष्य व्यक्तिगत स्वार्थ की पुष्टि हो और जो स्वयं व्यक्ति में केंद्रित है। इसके अंतर्गत सामाजिक हित की अपेक्षा व्यक्तिगत स्वार्थ की प्रबलता होती है। डॉक्टर आशीर्वादम के शब्दों में यह व्यक्ति की समाज विरोधी इच्छा है, क्षणिक एवं तुच्छ इच्छा है, यह संकुचित तथा स्वविरोधी है। सेकंड है आदर्श इच्छा। मनुष्य की आदर्श इच्छा उसके व्यापक दृष्टिकोण का परिणाम होती है। आदर्श इच्छा मानव की वह इच्छा है जिसका लक्ष्य संपूर्ण समाज का कल्याण हो। इस इच्छा के अनुसार मानव स्वयं के हित को सामाजिक हित का अभिन्न भाग मानता है और संपूर्ण समाज के हित को दृष्टि में रखते हुए विचार करता है। इस इच्छा में व्यक्तिगत स्वार्थ का सामाजिक हित के साथ सामंजस्य तथा व्यक्तिगत स्वार्थ पर सामाजिक हित की प्रधानता होती है। डॉक्टर आशीर्वादम के शब्दों में यह जीवन के समस्त पहलुओं पर व्यापक रूप से दृष्टिपात करती है। यह विवेकपूर्ण इच्छा है। यह व्यक्ति तथा समाज के सामंजस्य में प्रकट होती है।
जहाँ तक सामान्य इच्छा का संबंध है, सामान्य इच्छा मानव की आदर्श इच्छाओं का योग मात्र है। अन्य शब्दों में कहा जा सकता है कि सामान्य इच्छा मानव की इच्छा का वह श्रेष्ठ भाग है जो संपूर्ण समाज के लिए आवश्यक रूप से हितकर हो। यानी कि सामान्य इच्छा सब नागरिकों की वह इच्छा जिसका उद्देश्य सामान्य हित हो, सामान्य इच्छा कहलाती है। यह सब व्यक्तियों में से आनी चाहिए और सब व्यक्तियों पर लागू होनी चाहिए। इस संबंध में डॉक्टर आशीर्वादम ने कहा है, सामान्य इच्छा की परिभाषा एक समाज के सदस्यों की आदर्श इच्छाओं के योग अथवा इससे भी अधिक उत्तम शब्दों में उनके एकीकरण के रूप में की जा सकती है। विद्वान ग्रीन ने सामान्य इच्छा की सूक्ष्म और अर्थपूर्ण व्याख्या करते हुए कहा है कि सामान्य आदर्शों की सामान्य चेतना ही सामान्य इच्छा है। विचारक बोसांके ने सामान्य इच्छा की व्याख्या करते हुए कहा है कि सामान्य इच्छा संपूर्ण समाज की सामूहिक अथवा सभी व्यक्तियों की ऐसी इच्छाओं का समूह होता है जिनका लक्ष्य सामान्य हित हो। इस विवेचन से स्पष्ट है कि रूसो की सामान्य इच्छा के दो अंग है। पहला सामान्य व्यक्तियों की इच्छा और दूसरा सामान्य हित पर आधारित इच्छा। सामान्य इच्छा के इन दोनों अंगों में द्वितीय प्रथम से अधिक महत्वपूर्ण है। जैसा कि स्वयं रूसो ने कहा है, मतदाताओं की संख्या से कम तथा उस सामाजिक हित की भावना से अधिक इच्छा सामान्य बनती है जिसके द्वारा वे एकता में बंधते हैं। अब देखते हैं सामान्य इच्छा का निर्माण। इस संबंध में रूसो का कहना है कि हम सबकी इच्छा से चलते हैं और सामान्य इच्छा पर पहुँचते हैं। जब कभी जनता के सामने कोई प्रश्न या विषय उपस्थित होता है तो प्रत्येक व्यक्ति उस प्रश्न पर अपना व्यक्तिगत दृष्टिकोण रखता है।
ऐसा समाज यदि सभ्य और सुसंस्कृत हो और उसमें नागरिकता की भावना हो तो विचारों के आदान प्रदान की इस प्रक्रिया में व्यक्तियों की जो स्वार्थपूर्ण इच्छाएँ हैं, वे एक दूसरे की इच्छाओं को नष्ट कर देती है और इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप सामान्य इच्छा का उदय होता है। पारस्परिक वाद विवाद के परिणाम स्वरूप व्यक्तिगत इच्छाएँ परिष्कृत हो जाती है और उनकी इच्छा का सर्वोत्तम रूप प्रकट होता है, जो सामान्य इच्छा है। अब देखते हैं सामान्य इच्छा की विशेषताएँ। फर्स्ट पॉइंट है अखंडता। सामान्य इच्छा का एक विशेष लक्षण उसकी एकता या अखंडता है। यद्यपि सामान्य इच्छा की एकता में विभिन्नता भी होती है, परंतु विवेकयुक्त और बुद्धिजन्य होने के कारण इसमें किसी भी प्रकार का आत्मविरोध नहीं होता। जैसा कि स्वयं रूसो ने कहा है, सामान्य इच्छा राष्ट्रीय चरित्र में एकता उत्पन्न करती है और उसे स्थिर रखती है। सेकंड पॉइंट है अदेयता। सामान्य इच्छा अदेय अर्थात यह इच्छा किन्हीं व्यक्तियों को हस्तांतरित नहीं की जा सकती है। इसी आधार पर रूसो कहता है कि सामान्य इच्छा प्रतिनिधियों द्वारा व्यक्त किए जाने के योग्य नहीं होती है। रूसो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का समर्थक है, उपासक है, जिसमें व्यक्ति स्वयमेव अपनी इच्छा व्यक्त करते हैं। रूसो के अनुसार प्रतिनिधियों के माध्यम से इसे व्यक्त करना व्यक्तियों के बहुमूल्य अधिकारों का हनन तथा लोकतंत्र की हत्या है। थर्ड पॉइंट है सर्वोच्चता एवं निरंकुशता। सामान्य इच्छा का एक अन्य लक्षण सर्वोच्चता और इसका निरंकुश होना है। इस पर किसी वर्ग, संस्था आदि से नहीं, देवीय, प्राकृतिक और परंपरागत नियमों का किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता। ये किसी व्यक्ति या व्यक्ति समूह के अधिकारों से भी नियंत्रित नहीं होती है।
इस प्रकार सभी के द्वारा सामान्य इच्छा का पालन किया जाता है और उन्हें ऐसा करना ही होगा, कोई भी इसकी अवहेलना नहीं कर सकता। रूसो के अनुसार स्वयं प्रभुसत्ता भी सामान्य इच्छा में निहित होती है और उसके अधीन होती है। नेक्स्ट पॉइंट है संप्रभुता। सामान्य इच्छा सर्वोच्च और संप्रभु होती है। इस पर किसी प्रकार के देवीय और प्राकृतिक नियमों का प्रतिबंध नहीं होता। यही कानून का निर्माण करती है, धर्म का निरूपण करती है एवं नैतिक और सामाजिक जीवन को संचालित करती है। रूसो के शब्दों में, जो कोई सामान्य इच्छा का पालन नहीं करता वह आज्ञा पालन के लिए समस्त समाज द्वारा बाध्य किया जा सकता है। इसका अर्थ इससे अधिक कुछ नहीं है कि उसे स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाए। नेक्स्ट पॉइंट है अविभाज्यता। सामान्य इच्छा को विभिन्न भागों, हिस्सों या अंशों में विभाजित नहीं किया जा सकता। इसमें अविभाज्यता का लक्षण पाया जाता है। सामान्य इच्छा संपूर्ण नागरिक समाज रूपी शरीर में व्याप्त रहती है, उसके किसी अंग यानी राजा, वर्ग या संस्था में नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है लोक कल्याणकारी। सामान्य इच्छा की एक अत्यंत जो महत्वपूर्ण विशेषता है उसका लोक कल्याणकारी होना है। सामान्य इच्छा व्यक्तियों की आदर्श इच्छाओं का योग होती है और व्यक्तियों की ये आदर्श इच्छाएँ जन कल्याण से प्रेरित होती है। अतः सामान्य इच्छा का लक्ष्य सदैव ही संपूर्ण समाज का कल्याण होता है। स्वयं रूसो के शब्दों में सामान्य इच्छा सदैव ठीक ही होती है, परंतु वह निर्णय जो इसका पथ प्रदर्शक होता है सदैव समझदारीपूर्ण नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है विवेक पर आधारित। सामान्य इच्छा किसी प्रकार की भावनाओं पर नहीं वरन तर्क तथा विवेक पर आधारित होती है। यह हमेशा उचित और सही होती है क्योंकि हमेशा पूरे समाज के कल्याण या हित से प्रेरित होती है।
स्वयं रूसो के शब्दों में सामान्य इच्छा सदैव ही विवेकपूर्ण एवं न्यायसंगत होती है, क्योंकि जनता की वाणी वास्तव में ईश्वर की वाणी है। और लास्ट पॉइंट है कानून का स्रोत। नैतिक दृष्टि से सामान्य इच्छा संपूर्ण नागरिक समाज के हित की इच्छा है, अतः वह सदैव न्यायपूर्ण और उचित होती है। भौतिक दृष्टि से भी सामान्य इच्छा सर्वोच्च व निरंकुश होती है और स्वयं प्रभुसत्ता भी सामान्य इच्छा के अधीन होती है। सामान्य इच्छा की इन विशेषताओं के कारण ही रूसो सामान्य इच्छा को ही कानून का स्रोत मानता है। रूसो के अनुसार कानून का स्रोत प्रभुसत्ता नहीं, अपितु सामान्य इच्छा है। इस संबंध में रूसो का कथन है, कोई उसकी आज्ञा का विरोध नहीं कर सकता, कोई सामान्य इच्छा की आज्ञा का पालन नहीं करता तो उसे आज्ञा पालन करने के लिए बाध्य किया जाएगा। इस प्रकार सामान्य इच्छा की अनेक विशेषताओं से सामान्य इच्छा अवधारणा की प्रकृति को समझने में सहायता मिलती है और इन विशेषताओं के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि राजनीतिक संगठन या राज्य को एक संगठित शरीर या विराट पुरुष मानना चाहिए। इसमें अन्य सावयवों की भांति सावयवी एकता होती है। यह राजनीतिक संगठन या विराट पुरुष नैतिक प्राणी होता है, इसकी अपनी इच्छा होती है। यह संपूर्ण समाज के कल्याण के लिए प्रयत्नशील रहती है। ये सब कानूनों और विधियों का मूल स्रोत है। यह अपने राज्य के सब सदस्यों के लिए न्याय और अन्याय का निर्धारण करती है। यह सदैव सही और सार्वजनिक हित का पोषण करने वाली होती है। सामान्य इच्छा ही उस समाज या राज्य की समप्रभु है। संप्रभु होने के कारण सामान्य इच्छा की सभी आज्ञाओं का पालन करना समाज के व्यक्तियों के लिए आवश्यक है। अब हम देखते हैं सामान्य इच्छा का मूल्यांकन। रूसो के द्वारा जो सामान्य इच्छा की अवधारणा का प्रतिपादन किया गया है, इस के समर्थन में भी अनेक तर्क दिए गए हैं और इस सामान्य इच्छा की आलोचना भी बहुत प्रबल रूप से की गई है। यद्यपि रूसो ने सामान्य इच्छा के सिद्धांत के द्वारा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का समर्थन किया है, सामान्य इच्छा को व्यक्ति की स्वतंत्रता व समानता का रक्षक बताया है, परंतु आलोचकों का मत है कि व्यवहार में इस सिद्धांत द्वारा निरंकुश व अत्याचारी शासन की स्थापना की जा सकती है। सामान्य इच्छा के इस सिद्धांत में रूसो ने राज्य को एक सावयव माना है और उसकी इच्छा को सामान्य इच्छा कहा है। इस संबंध में विचारक वाहन का मत है कि रूसो ने अपनी समग्रतावादी अवधारणा के द्वारा व्यक्ति की हैसियत को शून्य में बदल दिया है। व्यवहारिक दृष्टि से भी इसे दोषपूर्ण माना गया है। रूसो मानता है जब किसी नागरिक सभा में किसी सार्वजनिक महत्व की समस्या पर विचार होता है तो नागरिक अंतिम दृष्टि से अपनी आदर्श इच्छा को ही महत्व देते हैं और इस प्रकार सार्वजनिक हित की दृष्टि से ही किसी निर्णय पर पहुँचते हैं, परंतु व्यवहार में ऐसा नहीं होता है। नागरिक सभा में विभिन्न जो समूह है वो वर्गीय हितों पर बल देते हैं और जो सभा में मतदान भी वर्गीय हितों के आधार पर होता है। इस स्थिति में नागरिक सभा में लिए गए निर्णय सामान्य इच्छा के अनुरूप नहीं होते हैं, तो सामान्य इच्छा का सिद्धांत व्यवहारिक रूप से भी दोषपूर्ण है, सैद्धांतिक रूप से भी दोषपूर्ण है। सामान्य इच्छा का सिद्धांत व्यक्ति की यथार्थ इच्छा और आदर्श इच्छा की कल्पना पर खड़ा हुआ है और इन दोनों इच्छाओं में रूसो अंतर करता है और उन्हें परस्पर विरोधी मानता है, परंतु आलोचकों का मत है कि व्यवहार में इन दोनों प्रकार की इच्छाओं में अंतर करना, उन्हें अलग करना ऐसा संभव नहीं है। इन सब आलोचनाओं के बावजूद भी रूसो का सामान्य इच्छा का सिद्धांत अपना महत्व रखता है।
सामान्य इच्छा का सिद्धांत राज्य को कृत्रिम संस्था अथवा मात्र भौतिक बल पर खड़ी संस्था नहीं मानता है, अपितु यह सिद्धांत राज्य को व्यक्ति के लिए एक स्वाभाविक व नैतिक संस्था सिद्ध करता है। यह सिद्धांत राज्य को एक शरीर मानता है और इस तरह नागरिक समाज की एकता पर बल देता है। इससे राष्ट्रीय एकता में वृद्धि होगी, राष्ट्रीय एकता और मजबूत होती है। ये सिद्धांत राज्य को एक शरीर मानकर व्यक्ति व राज्य के संबंधों में विरोध को समाप्त करता है। इससे आंगिक एकता की स्थापना होती है। यह सिद्धांत शासन का आधार जन सहमति को मानता है। इस सिद्धांत के अनुसार नागरिकों को प्रत्यक्ष रूप से शासन के कार्यों में भाग लेना चाहिए। रूसो ने प्रकृति अथवा प्रभुसत्ता को अधिकारों का स्रोत नहीं माना। उसका मत है कि व्यक्ति के अधिकारों का स्रोत सामान्य इच्छा है जो संपूर्ण नागरिक समाज में व्याप्त है। इस प्रकार रूसो अधिकारों का स्रोत समाज को मानता है। तो निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि रूसो की सामान्य इच्छा के सिद्धांत में कुछ दोष है, यह अस्पष्ट है, अनिश्चित है और इस सामान्य इच्छा के नाम पर निरंकुश शासन की स्थापना का भय बना रहता है। परंतु इन कमियों के बावजूद भी इस अवधारणा का पर्याप्त महत्व भी है। यह सिद्धांत न केवल लोकतंत्र का समर्थक है, अपितु यह इस आदर्श पर भी बल देता है कि शासन का एकमात्र उद्देश्य सार्वजनिक हित की रक्षा एवं वृद्धि होनी चाहिए। विचारक डब्ल्यू टी जोन्स का यह कथन उचित है। रूसो की सामान्य इच्छा की अवधारणा केवल उसके राजनीतिक सिद्धांत का ही सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग नहीं है, अपितु यह रूसो की राजनीति विज्ञान को एक अत्यंत मौलिक एवं रुचिकर भेंट है और राजनीति विज्ञान के इतिहास में इसका अनुपम स्थान है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।